नमस्कार दोस्तों इस वक्त मुझूद हो आप मेरे साथ हिंदुस्तान सीवी नूज पर और इस वक्त की बड़ी खबर के साथ हम आपके साथ मुझूद है तो आप मेरे साथ बने रहिए हिंदुस्तान सीवी नूज पर और देख के रहिए आखों देखा हाओ ताजनगरी आगराक में कोरोना संक्रमण से दोधोहात करने की आज सबने ठानी है सहरों में आधनिक सुबदाएं तो हैं तो गाउवालों ने अपने देशी उपाए अपना है जी हम बात कर रहे हैं ब्लॉक बरॉली हेर की ग्राम पंचायत नौबरी की ग्राम पंचायत नौबरी के लोग गाउव में लगे पीपल के ब्रच्छों की सरण में हैं नियमित तोर पर ग्रामीड इन ब्रच्छों के नीचे बैठ कर अपना ऑक्सिजन लेवल बढ़ा रहे हैं तो सुद्ध वातावण में भरपूर सांसें ले रहे हैं इसके अलाबा ग्राम परधान ने गाउं को सेंटराज कराने के साथ ही अस्ताई अस्पताल भी बनाया है पर जाच करती हैं तो आईए जानते हैं क्या कहना है ग्रामीड और ग्राम परधान का तरह ही है हुमारे यहां सब सफही चल रहा है कोई भी बीमार नहीं है और चैनि टायर के साथ साथ गाउं कि साप सपाई पर जिसे ध्यान दिया जा रहा है और क्या विवस्ता है और विवस्ता है किसी को अगर कोई परिशान ही होती है तो हमारे लोग यह घर आके और सब को देखने के लिए तयार रहते हैं आप प्रक्सवागी टीम आती हैं अब है अब हम सवनुए आदो आज आप पेड के ऊपर बैठें तो थोड़ी स्तास लेने में दिक्कत हो रही है तो फंदर दिन से इस पीपल के पेड़ पर बैठा उसे आराम मिला है मुझे अराम मिला है हां और भी लोग आते हैं और भी लो प्रताप सिंग महेल के रहने वाले हैं आप पीपल के लिए योग कर रहे हैं हमें परिसानी होती थी थोड़ी सांस लेने में हमारा इलाज भी चला है आरेम में हॉस्पिटल में तो अब यहां पर आराम मिला है हमें काफी दिक्कत हमारी दूर हो रही है और हम करी करी दस दि कर रहे हैं यहीं पर कर रहे हैं यहीं पर करते हो योग भी करते हैं और अप्जियर भी लेते हो जी प्रदान जी ने बोला है मही पाले आदम ने बोला है कि यहां पर सब लोग अपने अक्षियन लोग पीपल के बड़े से बहुत अक्षिन छोड़ता है मैं ना राम दी रह कहां के रहुा हैं नौटी के और सभी स्थिभा के दिट हैं पडेडाने के नीचे बैटो हूं प्रीसाने बैटेगी थिकरों recovered आई पर अजी हैं ओड एंड एमडा दर्जी मांप हinstallा ही तो मां अज परेषान हो हूं यह आपूर पीपल के नीचे नीचे क्या मिलता है और रीजल आपको किसने थी तिलान नहीं कितने लोग बैठते हैं यह कई हो वैटते हैं मेरा नाम राजी धनगर है अज क्या मामला है अज पीपल के पेड़ के नीचे आप लोग रहते हैं मैं योग प्रेशिश्चक हूं और इस समय जो फोरोना के इस बैरस से पीड़ित हो करके ऑक्सिजन का लेवल बहुत गिरता जा रहा है उसको देखते हुए हमारे नव को बढ़ाने के लिए पीपल सबसे जादा अक्सिजन देता है तो हम सभी ने विचार किया कि क्यों ना हम इस ब्रक्ष के नीचे बैठ करके योगा करें और यहां अक्सिजन लेवल बढ़ाएं तो यहां कुछ बुजर्ग लोग हमारी आंकी ऐसे हैं जो अपने आपको आ करके यहां सभी बुजर्ग नौजवान आकर के अपनी उक्सिजन देते हैं वहारे गाउं में हर कोने पर इतने इतने वड़ी ब्रक्ष दो-चार हैं और इस परसर में भी हमारे तीन-चार ब्रक्ष हैं यहां आकर के लोग उसका पुरा आनंद देते हैं पुरा फायदा और इत्यास में और पुराना पेड़ है जो पीपल का पेड़ है ब्रच्च है इसलिए हमने घर जाके यवाटी ने जाकर सबसे आगरे किया कि आप सब और बीमारी से काभी हद तक आराम मिलेगा और और जब तक अच्छा रहेगा बीमारी से बचे रहेंगे और यह चलाई तो लोगों के लगा करते हैं तो चार गंड़े या बैठते हैं इसके उनका अब ठीक चला लाए उनकोई दिक्क्त नहीं है अब कभी ज्यादा समझ्या हो अब आराम बेठा लेटा आए जाता है और उनको डॉक्त पूचित किया जाता दोक्टर आते हैं और उन्हें अपने दावाईयां देते हैं जिससे आराम मिल सके हैं अब यह नए नए पदाने के वेदि बहुत को है पूरा घाम कुछ है बहुत बढ़िया तरक्टी हो रही है फूर सपाय और रही है फूर नाले भाले सब चाहब रही है जाते हैं फूर प्रके प्रेड़े के निसे खूब अक्षन परिया सब से लोग ज़ों के दिलों लेए सहर से लेकर देहा तक कोरुना वाइरस ने जिस प्रकार विक्राल समस्या पैदा कर दिया ऐसे में सहर में ऑक्षियन की किल्ट के चलते ग्रामीड पुरानी पददी पर आ गए हैं ग्रामीडों में बता जाता है कि पीपल के पेड़ के नीचे बैठने ते ऑक्षियन मिलती है वही सहर में ऑक्षियन की किल्ट है जिसके चलते ग्राम परधान नौबरी श्रीमती इसनियल अतब के पती महीपाल यादब की पहल पर आप देख सकते हो बुजरुक किस प्रकार गाउं के बुजरुक गाउं के चारों तरफ पीपल के पेड़ों के नीचे बैठे हैं वही कुछ लोगों ने बताया है वो पीपल के पेड़ के ऊपर भी ऑक्षियन लेते हैं जहां से उन्हें ऑक्षियन लेने में काफी फायदा हो रहा है और उनका ऑक्षियन लेवल भी काफी बड़ा है तो आप मेरे साथ देख सकते हो तस्वीरों किस प्रकार लोग यहां प झाल